तो हमने सिम्बियोट्स के भगवान नल को मार्वल के कई सारे कैरेक्टर्स के साथ कंपेयर कर लिया है और इन मोस्टली फाइट कंपैरिजंस के अंदर नल की जीत हुई है। लेकिन आज की वीडियो पिछली सारी वीडियो से काफी डिफरेंट है, क्योंकि आज हम नल का बैटल कंपैरिजन किसी मार्वल कैरेक्टर से नहीं बल्कि एक डीसी कैरेक्टर से करने जा रहे हैं। और डीसी का जो कैरेक्टर आज नल से लड़ने वाला है उसका नाम है Darkseid. Darkseid DC universe का एक न्यू गॉड है जो कि ना सिर्फ इमॉर्टल है बल्कि इसके साथ ही वो इतना ज्यादा पावरफुल भी है कि वो डीसी के ज्यादातर कैरेक्टर्स को आराम से मार सकता है और इसीलिए ही Darkseid को डीसी यूनिवर्स के सबसे पावरफुल बीइंग्स में से एक माना जाता है। सो, इसीलिए चलिए आज हम डीसी के इसी धुरंधर को मार्वल के गैंगस्टर से कंपेयर करते हैं, यानी कि डीसी के Darkseid को मार्वल के नल से कंपेयर करते हैं और इन दोनों के बीच एक फाइट कंपैरिजन करते हुए इस बात का पता लगाते हैं कि इन दोनों ही कैरेक्टर्स में से कौन ज्यादा पावरफुल है, यानी कि डीसी का धुरंधर ज्यादा पावरफुल है या फिर मार्वल का गैंगस्टर ज्यादा पावरफुल है। सो, मेरे ख्याल से आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा कमाल की होने वाली है एंड इसीलिए आप सभी इस वीडियो को आज पूरा एंड तक जरूर देखना। लेकिन उससे पहले अगर आप में से किसी ने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड सब्सक्राइब बटन के बगल के बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर लेना, ताकि जैसे ही हमारे चैनल की कोई भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो वैसे ही आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सकें। बाकी आपको वीडियो पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक जरूर करना और आप सब मुझे कमेंट्स के अंदर ये जरूर बताना कि आप सब किसको सपोर्ट करते हैं। आप इन दोनों में से जिसको भी सपोर्ट करते हो आप उसका नाम कमेंट्स के अंदर जरूर लिखना। बाकी इसके साथ ही मैं आप सबको ये भी बता दूं कि अभी कल और परसों को यानी कि दस तारीख और ग्यारह तारीख को तीन मूवीज आ रही हैं, जिनमें से एक मूवी हिमेश रेशमिया की बैडस रवि कुमार मूवी है, दूसरी राजकुमार राव की विक्की विद्या का वो वाला वीडियो वाली मूवी है एंड एक मूवी रजनीकांत और अमिताभ बच्चन की भी मूवी है। और इसीलिए अगर आप सब इन सारी मूवीज के बारे में जानना चाहते हैं और आप ये चाहते हैं कि मैं इन सारी मूवीज की स्टोरी को वीडियोस के अंदर एक्सप्लेन करूं तो आप इस बारे में मुझे कमेंट्स के अंदर बता सकते हैं। अगर ज्यादा लोग कमेंट करेंगे तो हम इन सारी मूवीज की स्टोरीज को जरूर कवर करेंगे। सो इसीलिए वीडियो चाहिए हो तो कमेंट जरूर करना। तो चलिए अब हम इन सारी बातों को साइड करते हैं एंड आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Zombie Apocalypse.
तो चलिए Darkseid और नल के बैटल को देखने से पहले हम इन दोनों की ओरिजिन और पावर्स को जान लेते हैं, क्योंकि इन दोनों की ओरिजिन और पावर्स को जानने के बाद ही हम इनके बैटल को बहुत ही आराम से समझ सकते हैं। तो इसीलिए चलिए शुरुआत करते हैं Darkseid से। Origin and powers of Darkseid. तो Darkseid बेसिकली एक न्यू गॉड है जो कि बिलोंग करता है एपोक्लिप्स से। अब बेसिकली डीसी यूनिवर्स के अंदर दो टाइप्स के गॉड्स होते हैं, जिनमें से पहले होते हैं ओल्ड गॉड्स और दूसरे होते हैं न्यू गॉड्स। ओल्ड गॉड्स यानी कि वो सारे माइथोलॉजिकल गॉड्स जिन्हें हम पहले से ही जानते हैं, जैसे कि ज़्यूस, थेना और एरीज। लेकिन अगर हम बात करें न्यू गॉड्स की तो new gods basically DC universe के वो कैरेक्टर्स हैं जिन्हें डीसी यूनिवर्स के अंदर कुछ ऐसे दिखाया गया है कि वो काफी एडवांस होते हैं, यानी कि ये सारे न्यू गॉड्स माइथोलॉजिकल गॉड्स का हिस्सा तो नहीं होते, बट इनकी पावर्स एक आम ह्यूमन के मुकाबले इतनी ज्यादा होती है कि पावर्स के मामले में ये लोग लगभग ओल्ड गॉड्स जितने ही पावरफुल होते हैं। अब इसके आगे Darkseid की ओरिजिन की बात करें तो इसकी ओरिजिन हमें दिखी थी डीसी कॉमिक्स के द न्यू 52 Darkseid के इशू वन के अंदर। यहाँ पर हमें पता लगता है कि Darkseid का असली नाम युक्सेक्स होता है और ये ओरिजिनली एक फार्मर होता है जो कि खेती किया करता है। अब Darkseid ऐसे बींग्स का हिस्सा होता है जिनके पास थोड़ी बहुत पावर्स होती है, लेकिन ये जिस दुनिया में रहता है उस दुनिया को भी कई सारे गॉड्स मिलकर चलाते हैं। लेकिन जिस तरह से मार्वल के अंदर गॉड के प्लेनेट्स के भगवान उस पर ध्यान नहीं देते थे, और उन गॉड्स ने गौर के प्लेनेट के सारे लोगों को मरते हुए छोड़ दिया था, ठीक उसी तरह से यहाँ पर भी युक्सेस के प्लेनेट्स के जो गॉड्स होते हैं वो इनके प्लेनेट्स के लोगों को मरने के लिए छोड़ देते हैं एंड वो गॉड्स अपनी किसी भी ज़िम्मेदारी को पूरा नहीं करते हैं। और इसलिए जब युक्सेस ये देखता है कि उसके प्लेनेट्स के लोग उनके गॉड्स की जितनी भी पूजा कर ले वो लोग उनकी कोई मदद नहीं करते, तब बिल्कुल गौर की तरह युक्सेस को भी अपने प्लेनेट्स के गॉड से नफरत हो जाती है। लेकिन उसके बाद ही युक्सेस को ये पता लगता है कि सारे गॉड्स एक माउंटेन पर रहते हैं और फिर इसीलिए वो उन सारे गॉड्स के माउंटेन पर जाता है एंड वहां कर वो सारे गॉड्स को देखता है। लेकिन वो देखता है कि इस टाइम पर सारे गॉड्स सो रहे हैं और इसीलिए युक्सेस अपनी पावर्स को यूज करता है एंड अपनी पावर से उन सारे गॉड्स के मन में हेटरेड और शक डाल देता है, जिस वजह से जब सारे गॉड्स जागते हैं तब उन सबको एक दूसरे से नफरत हो जाती है और फिर वो लोग आपस में लड़कर मर जाते हैं। इन सारे गॉड्स के बीच होने वाली वॉर से इनके प्लेनेट पर भी बहुत ज्यादा नुकसान होता है और सिर्फ यही नहीं बल्कि इस वॉर के अंदर युक्सेस के प्लेनेट्स के बहुत से लोग मारे जाते हैं। लेकिन जब ये वॉर खत्म होती है तब युक्सेस सारे गॉड्स के पास जाता है और बारी बारी करके उन सारे गॉड्स को मारकर उनकी पावर्स को ऑब्जॉर्व कर लेता है। और जब युक्सेस को सारे गॉड्स की पावर्स मिल जाती है तब वो कहलाता है Darkseid और Darkseid बनने के बाद ही वो पूरे अपोकलिप्स के ऊपर रूल भी करता है। अब इसके आगे Darkseid की पावर्स की बात की जाए तो Darkseid बहुत ज्यादा पावरफुल है। Darkseid एक न्यू गॉड है जिस वजह से उसके पास है godly strength, godly durability, godly speed, godly stamina and Darkseid की ओमेगा बीम। और ये ओमेगा बीम एक ऐसी पावरफुल लेजर बीम है जिसे Darkseid अपनी आंखों के साथ साथ अपने हाथों से भी फायर करता है। और इस ओमेगा बीम को Darkseid की मेन पावर कहा जाता है क्योंकि Darkseid इस ओमेगा बीम को जिसके ऊपर भी फायर करता है उसे ओमेगा बीम हिट करके ही रहती है और जैसी ओमेगा बीम अपने टारगेट को हिट करती है वैसी वो उसे पूरी तरह से डिसइंटीग्रेट कर देती है, यानी कि जलाकर खाक कर देती है। और सिर्फ ये नहीं बल्कि Darkseid की ओमेगा बीम इतनी ज्यादा पावरफुल है कि डीसी कॉमिक्स के अंदर भी डूम्सडे और सुपरमैन जैसे सिर्फ कुछ ही ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो कि इसकी ओमेगा बीम से बच पाए हैं। Darkseid की ट्रू पावर्स की बात की जाए तो Darkseid इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग है कि डीसी कॉमिक्स के अंदर वो ओलंपियन गॉड्स के राजा ज़्यूस को भी बराबरी की टक्कर दे चुका है। और Darkseid ने ऐसा तब किया था जब वो अपनी पूरी पावर्स को यूज भी नहीं कर रहा था। इसके अलावा हम सभी जानते हैं कि सुपरमैन एक क्रिप्टोनियन है और एक क्रिप्टोनियन एक गॉड जितना पावरफुल होता है, लेकिन Darkseid ने डीसी कॉमिक्स के अंदर एक ही बार में दो क्रिप्टोनियंस को संभाल रखा है, यानी कि Darkseid एक ही बार में दो ऐसे कैरेक्टर से फाइट कर चुका है जो कि सुपरमैन जितने पावरफुल थे। और सिर्फ ये नहीं बल्कि Darkseid की रॉ स्ट्रेंथ भी इतनी ज्यादा है कि वो एक टाइम पर ग्रीन लैंटर्न की रिंग को सिर्फ अपने हाथों से ही तोड़ चुका है। और इसीलिए तो डीसी कॉमिक्स के अंदर Darkseid ने जितनी बार भी जस्टिस लीग का सामना किया है उतनी बार ही उसने अकेले पूरी टीम को पटक पटक के मारा है। सो यही वो सारी पावर्स है जो कि Darkseid पोजेस करता है। एंड अब क्योंकि हमने Darkseid की सारी पावर्स को जान लिया है इसीलिए चलिए अब हम बात करते हैं नल की पावर्स के बारे में। Origin and powers of Knull. तो अगर बात करें नल की तो नल सारे सिम्बियोट्स का गॉड है जिसने कि डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली सारे सिम्बियोट्स को क्रिएट किया है। नल गॉड ऑफ डार्कनेस है और ये यूनिवर्स के क्रिएशन से भी पहले डार्कनेस को रूल किया करता था एंड पूरा डार्कनेस ही नल का किंगडम हुआ करता था। लेकिन जब सेलेस्टियल्स ने खाली यूनिवर्स के अंदर क्रिएशन करना स्टार्ट किया तब उन्होंने यूनिवर्स के अंदर लाइट को क्रिएट किया, लेकिन सेलेस्टियल्स की बनाई हुई लाइट की वजह से यूनिवर्स की डार्कनेस मिटने लगी। एंड इसीलिए ये सब देखकर नल को बहुत ज्यादा गुस्सा आया क्योंकि वो सारे सेलेस्टियल्स नल के एम्पायर को मिटाते जा रहे थे। और फिर इसीलिए नल ने सेलेस्टियल्स को रोकने की कोशिश की एंड उन सबको अपनी डार्कनेस के एम्पायर से दूर रहने को कहा। लेकिन जब सेलेस्टियल्स ने नल की बात नहीं मानी तब नल ने अपनी शेडो के अंदर हाथ डाला एंड अपनी शेडो से एक पावरफुल तलवार को बाहर निकाला एंड उसी तलवार से यानी कि स्वॉर्ड से एक सेलेस्टियल के सर को काट दिया। और फिर ये देखकर बाकी के सारे सेलेस्टियल्स नल से डरकर भाग गए। और इसके बाद नल ने जिस स्वॉर्ड को अपनी शेडो से निकाला था नल ने उसे नाम दिया ऑल ब्लैक नेक्रो स्वॉर्ड।
जो कि पूरे मार्वल यूनिवर्स के सबसे पावरफुल हथियारों में से एक है। लेकिन हाँ, आगे चलकर नल को ये पता लगा कि उसकी बनाई हुई ऑल ब्लैक नेक्रोसोर्ड असल में एक एंटिटी है जिसकी मदद से वो दूसरे क्रिएचर्स को क्रिएट कर सकता है। एंड फिर इसीलिए नल ने बिल्कुल ऐसा ही किया और उसने अपनी नेक्रोसोर्ड से कई सारे क्रिएचर्स को क्रिएट किया, ऐसे क्रीचर्स जो कि दूसरे लिविंग बींग्स के साथ बॉन्ड होकर सर्वाइव करते थे। और अपने बनाए हुए इन्हीं सारे क्रीचर्स को नल ने नाम दिया सिम्बियोट्स। इसके बाद नल ने सिम्बियोट्स की अपनी पूरी आर्मी क्रिएट कर ली और उन सबको अपने हाई माइंड से जोड़ लिया और फिर वो अपने बनाए हुए उन सारे सिम्बियोट्स को यूनिवर्स के कोने कोने में भेजने लगा ताकि उसके वो सिम्बियोट्स यूनिवर्स से सब कुछ डिस्ट्रॉय कर दें और सब कुछ को एक बार फिर से डार्कनेस के अंदर मिला दें ताकि नल अपने डार्कनेस के एम्पायर को एक बार फिर से बना सके। अब नल की पावर्स की बात की जाए तो नल पूरे मार्वल यूनिवर्स के सबसे पावरफुल कैरेक्टर्स में से एक है। यहाँ तक कि पूरे मार्वल में सिर्फ कुछ गिनती के ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो कि नल से टक्कर भी ले सकते हैं। नल फिजिकली भी इतना ज्यादा पावरफुल है कि वो अपनी फिजिकल स्ट्रेंथ से कुछ भी कर सकता है। यहाँ तक कि जो सेंट्री मार्वल यूनिवर्स का सबसे पावरफुल सुपर हीरो कहलाता है उसे भी किंग इन ब्लैक स्टोरी लाइन के अंदर नल ने सिर्फ अपने हाथों से ही फाड़ दिया था। And as we all know कि सेंट्री मार्वल का सुपरमैन है, यानी कि जितना पावरफुल डीसी में सुपरमैन है उतना ही पावरफुल सेंट्री मार्वल के अंदर है। लेकिन नल ने सेंट्री को बीच से ऐसे फाड़ दिया जैसे वो कोई कागज का खिलौना हो। नल की पूरी बॉडी उसके सिम्बियोटिक आर्मर से कवर है एंड इसीलिए नल की बॉडी के ऊपर चाहे जितने ही पावरफुल अटैक्स क्यों ना किए जाए नल को उनसे कुछ भी नहीं होता है। इसके अलावा नल के पास अपने सिम्बियोट्स की एक पूरी आर्मी है एंड नल की सिम्बियोटिक आर्मी यूनिवर्स की सबसे बड़ी आर्मीज में से एक है। और नल की सिम्बियोटिक आर्मी नल के सिर्फ एक ही इशारे के ऊपर किसी भी प्लेनेट, गैलेक्सी और यहाँ तक कि पूरे के पूरे यूनिवर्स तक को मिटा सकती है। नल की इस बड़ी सी सिम्बियोटिक आर्मी के अंदर कुछ ड्रैगन सिम्बियोट्स भी हैं जिन्हें कहा जाता है ग्रैंडल। और इन सारे ग्रैंडल द ड्रैगन सिम्बियोट्स में से सिर्फ एक अकेला ही ग्रैंडल इतना पावरफुल होता है कि वो एक यूनिवर्स को आराम से डिस्ट्रॉय कर सकता है। मार्वल कॉमिक्स के अंदर आज से हजारों साल पहले एक ग्रैंडल ने अर्थ पर आकर ऐसा किया भी था। हालांकि वहां पर तो उसे रोकने के लिए थॉर आ गया था, लेकिन अगर थॉर बीच में ना आता तो वो ग्रैंडल सिम्बियोट पूरे अर्थ को डिस्ट्रॉय कर देता। इसके साथ ही जैसा कि मैंने बताया कि नल के सारे सिम्बियोट्स नल के हाई माइंड से जुड़े हैं, जिसका मतलब नल अपने सारे सिम्बियोट से टेलीपैथिकली कनेक्टेड है, जिस वजह से नल अपने सारे सिम्बियोट से दूर रहकर भी उनसे कम्युनिकेट कर सकता है, उनसे बातें कर सकता है, उन्हें कोई भी ऑर्डर्स दे सकता है। और तो और नल के सिम्बियोट्स जो देख रहे हैं वो नल देख भी सकता है और वो जो सुन रहे हैं वो नल सुन भी सकता है। नल इतना ज्यादा पावरफुल है कि वो स्ट्रेंथ के मामले में तो सेलेस्टियल्स को बड़े आराम से हरा सकता है, लेकिन इसके साथ ही अगर नल चाहे तो उन सारे सिम्बियोट्स को अपनी सिम्बियोटिक पावर से करप्ट भी कर सकता है और फिर उन्हें कंट्रोल करके खुद के लिए भी यूज कर सकता है। और ऐसा नल ने किया था मार्वल कॉमिक्स की किंग इन ब्लैक स्टोरी लाइन के अंदर, जहां पर हमने देखा था कि सारे के सारे सिम्बियोट्स नल की सिम्बियोटिक आर्मी का हिस्सा बन गए थे। नल का वेपन यानी कि ऑल ब्लैक नेक्रोसॉर्ड भी इतना ज्यादा पावरफुल वेपन है कि उसके इस्तेमाल से नल बहुत सारे गॉड्स को भी मार चुका है एंड उनकी क्रिएट की हुई सारी चीजों को डार्कनेस के अंदर मिला चुका है। एंड अगर बात करें नल के हीलिंग फैक्टर की तो यहाँ पर सबसे पहली बात तो यही है कि नल को इंजर्ड करना किसी के बस की बात ही नहीं है, लेकिन अगर कोई किसी तरह से नल को थोड़ा सा इंजर्ड कर भी दे तो तब भी नल अपनी बॉडी को बहुत तेजी से हील कर सकता है। आप सभी ने वेनम की मूवीज के अंदर ये देखा ही होगा कि जब भी एडी ब्रॉक को चोट लगती है या फिर इवन उसके ऑर्गन्स भी बहुत बुरी तरह से डैमेज हो जाते हैं, तब उस टाइम पर ही वेनम सिम्बियोट एडी ब्रॉक को बहुत जल्दी हील कर देता है। सो इसीलिए सोच कर देखिए कि जब वेनम जैसे एक छोटे से सिम्बियोट के अंदर इतनी पावरफुल हीलिंग पावर्स हैं तो उस गॉड के अंदर कैसी हीलिंग पावर्स होगी जिसने वेनम को ही क्रिएट किया है। मार्वल कॉमिक्स के अंदर जब नल एक दूसरे गॉड से फाइट कर रहा होता है तब उसी से फाइट करते हुए वो सीधा गौर के प्लेनेट पर आ जाता है और फिर उसी वजह से नल के नेक्रोसॉर्ड का एक छोटा सा हिस्सा गौर के हाथों में आ जाता है। लेकिन नेक्रोसॉर्ड के उस छोटे से हिस्से की वजह से ही गौर इतना ज्यादा पावरफुल हो जाता है कि वो मार्वल यूनिवर्स के सारे गॉड्स को मारने लगता है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि थॉर, जो कि अपने थॉर फोर्स के साथ सारे एसगार्डियंस में सबसे पावरफुल है, वो भी अकेला गौर का कुछ भी नहीं कर पाता है। एंड सिर्फ यही नहीं बल्कि उस गौर से लड़ने के लिए थॉर को अपने पास्ट वर्जन, अपने प्रेजेंट वर्जन और अपने फ्यूचर के ओल्ड किंग थॉर वर्जन को भी बुलाना पड़ता है। बट उन तीनों को भी गौर अकेले संभाल लेता है। सो इसीलिए यहीं से आप सभी अंदाजा लगा सकते हैं कि नल के बनाए हुए वेपन के एक छोटे से टुकड़े से कोई इतना ज्यादा पावरफुल हो सकता है तो वो प्राइमोर्डियल गॉड जो कि ऐसे वेपन्स को बड़े आराम से क्रिएट कर पा रहा है वो कितना ज्यादा पावरफुल होगा। तो अब Darkseid और नल दोनों की पावर्स को जानने के बाद चलिए बात करते हैं इन दोनों के बैटल के बारे में। एंड इस बात को जानते हैं कि अगर इन दोनों के बीच फाइट होती है तो उस फाइट को कौन जीतेगा। तो इन दोनों के फाइट कंपैरिजन के अंदर हम पहले Darkseid और नल की पावर्स को कंपेयर करते हैं एंड ये जानते हैं कि ये दोनों कितने पावरफुल हैं। सो अगर हम Darkseid और नल को कंपेयर करें तो इन दोनों में से Darkseid की जो मेन पावर्स है वो है उसकी ओमेगा बीम, और Darkseid की ओमेगा बीम कितनी ज्यादा पावरफुल है ये हम पहले ही जान चुके हैं। एंड इसीलिए पूरे डीसी यूनिवर्स के अंदर सिर्फ सुपरमैन और डूम्सडे जैसे कुछ ही ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो कि Darkseid की ओमेगा बीम को सर्वाइव कर पाए हैं। और अब क्योंकि डीसी से सुपरमैन Darkseid की ओमेगा बीम को सर्वाइव कर सकता है, इसीलिए हम ये मान सकते हैं कि अपने मार्वल का सेंट्री भी Darkseid की ओमेगा बीम से सर्वाइव कर सकता है, क्योंकि एज ऑफ कोर्स जितना पावरफुल डीसी यूनिवर्स में सुपरमैन है उतना ही पावरफुल मार्वल के अंदर सेंट्री है। और इसीलिए इसका मतलब यही होता है कि Darkseid का जो पावर लेवल है वो या तो सेंट्री के बराबर है या फिर वो सेंट्री से थोड़ा सा ज्यादा पावरफुल है। लेकिन वहीं अगर हम बात करें गॉड ऑफ सिम्बियोट्स नल की, तो नल तो वो बंदा है जिसने मार्वल की king in black story line के अंदर सेंट्री को बीच से पकड़ के फाड़ दिया था, उस सेंट्री को जिसने की मार्वल कॉमिक्स के अंदर एरीज तक को मार रखा है। लेकिन नल ने इसी सेंट्री को बहुत आराम से मार दिया था। इसके साथ ही हम ये जानते हैं कि Darkseid डीसी का एक न्यू गॉड है एंड हमने डीसी कॉमिक्स और मूवीज के अंदर ये देखा हुआ है कि डीसी के ओल्ड गॉड्स जैसे कि जियोस और एरीज ने मिलकर Darkseid को आराम से संभाला हुआ है। यानी कि अगर एरीज और जियोस जैसे गॉड्स मिल जाएं तो उनके सामने Darkseid थोड़ा सा कमजोर पड़ जाता है। लेकिन वहीं पर अगर हम बात करें नल की, तो नल मार्वल का गॉड किलर है, यानी कि एक ऐसा गॉड स्लेयर जिसने कि मार्वल यूनिवर्स के अंदर मिलियंस ऑफ गॉड्स को मार रखा है, जिसका मतलब अगर नल मार्वल के गॉड्स को मार सकता है तो वो डीसी के गॉड्स को भी बड़े आराम से मार सकता है। एंड इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि अगर डीसी यूनिवर्स के न्यू गॉड यानी कि Darkseid का सामना गॉड ऑफ सिम्बियोट्स नल से होता है तो नल Darkseid को न सिर्फ हरा सकता है बल्कि वो उसे बड़े आराम से मार सकता है, जिसका मतलब Darkseid Vs Knull के इस बैटल के अंदर नल विंस। सो दोस्तों ये थी वीडियो Darkseid Vs Knull के बैटल कंपैरिजन के ऊपर। वैसे आपको ये वीडियो कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट्स के अंदर जरूर बताना, और अगर आप सभी का कोई और रिकमेंडेशन हो तो आप वो भी मुझे कमेंट्स के अंदर बता सकते हैं। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो अभी के अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करना चाहते हैं तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, एंड आप सभी इसी तरह से हंसते और मुस्कुराते रहें। बाकी मैं आप सबसे मिलता हूँ ऐसे किसी और बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।